नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम कृषि को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। कृषि के जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक बन सकते हैं उनको आज से हम वन बाय वन करके कवर करेंगे। दोस्तों, यह जो कृषि का आपका सिलेबस है, कृषि का सिलेबस आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि कृषि से आपके एग्जाम में लगभग पाँच से छः प्रश्न पूछे जाएंगे। तो इससे जुड़े जितने भी इम्पोर्टेंट टॉपिक बन सकते हैं <clears throat> जो आपके एग्जाम के लिए फ़ायदेमंद हो सकते हैं, ज़रूरी हो सकते हैं, उनको हम आज से पढ़ना स्टार्ट करेंगे। यह हमारा पार्ट वन है। पार्ट वन में आज हम बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करने वाले हैं कृषि के। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, यह जो आपका वीडियो है आपकी लेखपाल भर्ती परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। तो इस सीरीज को आपको बिल्कुल ध्यान से डेली बेसिस पर फॉलो करते रहना है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि भारत में कितने प्रकार के मतलब फसलों को किस किस कैटेगरी में बांटा गया है। तो फसलें जो होती हैं तीन कैटेगरी कैटेगरी में आती हैं। एक होता है आपका खरीफ की फसल, उसके बाद रबी की फसल और उसके बाद आती है आपकी जायद की फसल। तो इनके अंतर्गत खरीफ की फसल के कौन-कौन से पॉइंट आपको याद रखने हैं, रबी की फसल से रिलेटेड कौन-कौन से पॉइंट आपको याद रखने हैं, मैंने यहाँ पे सब नोट डाउन किया हुआ है, इनको आपको याद कर लेना है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे खरीफ फसलों के बारे में। इनकी जो बुआई होती है, बुआई होती है जून से जुलाई के महीने में। <clears throat> खरीफ की जो फसलें होती हैं इनकी बुआई होती है जून से जुलाई के मध्य और इनकी जो कटाई होती है सितंबर से अक्टूबर महीने में हो जाती है। इसके बाद ये आपकी जो खरीफ की फसलें होती है ये वर्षा काल की फसलें होती हैं, यानी कि रेन सीजन जो होता है, जो वर्षा काल होता है, उसकी फसलें होती हैं आपकी खरीफ वाली। और बुआई के समय अधिक तापमान व अधिक आर्द्रता की आवश्यकता पड़ती है खरीफ की फसलों को। तो ये भी फैक्ट आप याद देखिएगा। खरीफ की फसलों के अंतर्गत कौन कौन सी फसलें आती हैं, तो इसमें धान हो गया, सोयाबीन हो गया, अरहर हो गया, तिल हो गया, मूंग हो गया, उड़द हो गया। <clears throat> इसके अलावा आपका ज्वार, रागी, बाजरा, मक्का, मूंगफली, ये सभी इंपॉर्टेंट जो आपकी क्या हैं, तो ये सभी इंपॉर्टेंट आपकी खरीफ की फसलें हैं, इनको आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद रबी की फसलों की अगर हम बात करें तो आपकी जो रबी की फसलें हैं इनकी बुआई होती है अक्टूबर से नवंबर महीने के मध्य <clears throat> और इनकी जो कटाई होती है वो अप्रैल से लेके मई महीने के मध्य हो जाती है। तो इनकी बुआई कब होती है, इनकी कटाई कब होती है, ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद रबी की फसलों को उगते समय कम तापमान और पकने के समय अधिक तापमान एवं दीर्घ प्रकाश की आवश्यकता होती है। तथा रबी की फसलों के अंतर्गत कौन-कौन सी फसलें आती हैं, तो गेहूं हो गया, जौ, मटर, चना, सरसों, आलू, मसूर, अलसी, ये सभी आपकी रबी की फसलें हैं, तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा।
इसके बाद आती है आपकी जायद की फसलें। तो जायद की जो फसलें होती हैं सामान्यतः रबी एवं खरीफ के मध्यवर्ती काल में उगाई जाती है, यानी कि रबी फसलों के के बाद और खरीफ की फसलों के मध्य जो भी समय बचता है उसी समय काल में ही आपकी जायद की फसलें उगाई जाती हैं। इनका जो बुआई होती है वो मार्च में होती है और कटाई आपकी जून में हो जाती है, इंपॉर्टेंट है। इनकी जो बुआई है फरवरी से लेकर मार्च के मध्य हो जाती है और इनकी जो कटाई होती है वो जून में होती है। इनके अंतर्गत कौन कौन सी फसलें आती हैं, तो खीरा हो गया, ककड़ी हो गया, तरबूज हो गया, खरबूज हो गया, करेला हो गया, ये सभी आपकी क्या है, तो ये सभी आपकी जायद की फसलें हैं। तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपसे एग्जाम में यह पूछी जा सकती है। अब हम बात करेंगे कृषि की विधियों के बारे में। हमने देख लिया कि जो फसलें होती हैं उनको किन किन कैटेगरी में बांटा जाता है। अब हम अब बात करेंगे कृषि की विधियों के बारे में। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो कृषि की विधि में सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पे जीविकोपार्जन कृषि की। जैसा कि आपको नाम से ही पता लग गया होगा, जीविकोपार्जन कृषि का मतलब हो गया कि ऐसी कृषि जो जीवन निर्वाह के लिए की जाती है, जीवन जीने के लिए की जाती है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं इसके अंतर्गत न्यूनतम भूमि से अधिकतम उपज ली जाती है और उपज का जो अधिकांश भाग है कृषक अपने परिवार के सदस्यों की उदर पूर्ति यानी कि पेट भरने के लिए करता है। तो जैसा कि नाम से ही अभिप्राय इसका लग रहा है कि यह जो जीवन जीने के लिए ही यह कृषि की जाती है, जो कृषक होता है वो अपने परिवार के सदस्यों का भरण पोषण करने के लिए इस कृषि को करता है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। और जो आपकी यह कृषि होती है जीविकोपार्जन कृषि, इसको गहन कृषि या जीवन निर्वाह कृषि भी कहते हैं। विश्व की लगभग आधी जनसंख्या इसी कृषि पर निर्भर है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। इसके बाद स्थानांतरित कृषि इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आपके एग्जाम में प्रश्न पूछने को देखने को मिल सकता है। तो यह जो आपकी स्थानांतरित कृषि की विधि होती है और यह सबसे प्राचीन विधि मानी जाती है कृषि की। इसके अंतर्गत किसी विशेष स्थल की वनस्पति या पेड़ों को काट कर या जलाकर साया साफ कर कर दिया जाता है और फिर उस स्थान पर कृषि की जाती है। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। इसमें जो होता है स्थानांतरित कृषि में क्या होता है कि जो कोई विशेष एरिया होता है, विशेष स्थल होता है, वहाँ पर की जो वनस्पतियाँ होती हैं उनको काट दिया जाता है, जला दिया जाता है, फिर वहाँ की भूमि को साफ करके वहाँ पर कृषि की जाती है। इस प्रकार की कृषि को हम कर्तन या दहन प्रणाली या पैदा पद्धति भी कहते हैं, तो इसे भी आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। इसके बाद जो स्थानांतरित आपकी कृषि होती है और इसका जो प्रचलन है उत्तर पूर्वी राज्यों में मुख्यतः असम हो गया, मणिपुर हो गया, मेघालय हो गया, नागालैंड हो गया, त्रिपुरा हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया। तो ये सभी जो एरियाज होते हैं इनमें जो है मुख्यतः जो है आपकी स्थानांतरित कृषि देखने को मिलती है। तो ये फैक्ट आप याद देखिएगा। तथा भिन्न भिन्न स्थानों पे स्थानांतरित कृषि को भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता है। तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे पूरा चार्ट मैंने अपलोड किया हुआ है। एक तरफ आपको राज्य मिलेंगे और एक तरफ स्थानांतरित कृषि का स्थानीय नाम मिलेगा। तो उत्तर पूर्वी राज्यों में जो है स्थानांतरित कृषि को हम कहते हैं झूम या झूमिंग कृषि, इंपॉर्टेंट है।
इसके बाद मध्य प्रदेश व छत्तीसगढ़ में जो आपकी स्थानांतरित कृषि होती है उसको हम कहते हैं देम्पा, दाहिया या बेबर कहा जाता है। इसके बाद उड़ीसा में इसको हम कहते हैं पामा डाबी या कुमान, मेघालय में इसको कहते हैं हम बोगमा, पश्चिम घाट में इसको हम कहते हैं कुमारी, झारखंड में इसको हम कहते हैं कुरुआ, आंध्र प्रदेश में इसका नाम है पोंदू या पेंडा। इसके बाद राजस्थान में इसको कहा जाता है वाल्टरे या वात्रा, और इसके बाद मणिपुर में इसका नाम है पामलू। तो ये सभी इंपॉर्टेंट स्थानीय नाम है स्थानांतरित कृषि के, इनको आप देख लीजिएगा, यहाँ से भी आपके एग्जाम में प्रश्न देखने को मिल सकता है। इसके बाद अगला इंपॉर्टेंट है विस्तृत कृषि। इससे अभिप्राय क्या होता है, तो ये इस कृषि विधि में बड़े आकार वाले जोतों पर बड़े बड़े आधुनिक यंत्रों की सहायता से कृषि कार्य किया जाता है। तो ये फैक्ट आप याद देखिएगा। अमेरिका जैसे जो विकसित देश हैं उन देशों में कृषि की यह जो विधि है, यह जो सिस्टम है देखने को मिलता है, यानी कि जितने भी विकसित देश हैं जैसे अमेरिका हो गया और भी जो भी विकसित देश देश होते हैं उनमें जो है विस्तृत कृषि की पद्धति देखने को मिलती है। इसमें क्या होता है, बड़े आकार वाले जोतों पर, यानी कि जो आपके विकसित देश होते हैं उन देशों में बड़े बड़े आकार के जो है जोत यानी कि खेत देखने को मिलते हैं, और इन बड़े बड़े जोतों पर बड़े बड़े आधुनिक यंत्रों की सहायता से कृषि कार्य किए जाते हैं। तो ये फैक्ट आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। इसके बाद इसका आप जरूर स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए। इसके बाद अगली विधि क्या है, यहाँ पे वाणिज्यिक कृषि है। इससे अभिप्राय मतलब क्या होता है, सिंपल सा इसका मीनिंग होता है कि व्यापार के लिए, बिजनेस के लिए, पैसे कमाने के लिए जो भी खेती की जाती है उसको हम कहते हैं वाणिज्यिक खेती, कमर्शियल खेती। बस इतनी चीज़ें आपको याद रखनी इससे। इसके बाद अगली आपकी खेती का प्रकार आपका है बागानी या रोपण कृषि, इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार की खेती जो है बागानों तथा कृषि फार्मों पर की जाती है, जिसमें विशेष प्रकार की फसलों या एकल फसलें जैसे रबड़ हो गया, नारियल हो गया, काजू हो गया, चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, केला हो गया आदि का उत्पादन किया जाता है। तो इस प्रकार के और कृषि को हम कहते हैं रोपण या बागानी कृषि। इसके बारे में भी आप याद देखिएगा, रोपण या बागानी कृषि के अंतर्गत क्या आता है, रबड़ आ जाएगा, नारियल आ जाएगा, काजू आ जाएगा, चाय आ जाएगा, कॉफ़ी आ जाएगा, केला आ जाएगा। इसके बारे में आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। और इसके बाद जैविक खेती की अगर हम बात करें, इम्पॉर्टेंट है, इससे भी आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है क्योंकि इस कृषि का जो प्रचलन है अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ते जा रहा है। तो जैविक खेती, जैविक खेती तो इसके अंतर्गत खेती करने, खेती में जो है कृषक जो होता है वो रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर माइक्रोबियल पोषक दाता जैसे शैवाल, फंगस, बैक्टीरिया, माइकोराइजा आदि का प्रयोग करते हैं। यानी कि सिंपल सी बात इसकी ये होती है कि इसमें जो है केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है प्राकृतिक रूप से, यानी कि जो होता है वो प्राकृतिक खेती की जाती है। इसके अंतर्गत बिना केमिकल के इस्तेमाल से जैविक खेती, मतलब जैविक खेती में क्या होता है कि इसमें केमिकल का उपयोग जो होता है वो कृषक के द्वारा नहीं किया जाता है। केमिकल उर्वरकों के स्थान पर जो आपका कृषक होता है वो माइक्रोबियल पोषक दाता जैसे शैवाल, फंगस, बैक्टीरिया, माइकोराइजा का उपयोग करता है। तो सिंपल सी मीनिंग आप याद रखिएगा इसकी। इसके बाद कीटनाशकों एवं खरपतवार नाशकों के स्थान पर बायोपेस्टिसाइड यानी कि जैव कीटनाशकों जैसे क्राइसोपा का प्रयोग किया जाता है कृषकों के, यानी कि जैव कृषक नाशकों के स्थान पर यहाँ सॉरी यहाँ पे कीटनाशकों और खरपतवार नाशकों जो कि रासायनिक होते हैं, जो केमिकल से बने हुए होते हैं, उनके स्थान पर बायोपेस्टिसाइड का उपयोग किया जाता है किसानों के द्वारा। गोबर खाद कंपोस्ट, वर्मी कंपोस्ट, हरी खाद, मिश्रित फसल, अन्य पशु अवशेष, फलों एवं सब्जियों के अपशिष्ट आदि जैविक कृषि के अन्य तत्व यानी कि जैविक खेती के अंतर्गत जो है इन तत्वों का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे गोबर खाद कंपोस्ट हो गया, वर्मी कंपोस्ट हो गया, हरी खाद हो गया, मिश्रित फसल हो गई। इसके अलावा अन्य पशु के जो भी अवशेष होते हैं एवं फलों एवं सब्जियों के जो भी अपशिष्ट होते हैं, इनका उपयोग जो है आपका जैविक कृषि में किया जाता है। तो इंपॉर्टेंट है। और भारत में जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए दसवीं पंचवर्षीय योजना के तहत राष्ट्रीय जैविक खेती परियोजना अक्टूबर 2004 में शुरू की गई थी। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। विश्व स्तर पर यानी कि पूरे वर्ल्ड लेवल पर अल्बर्ट हावर्ड को आधुनिक जैविक कृषि का जनक कहा जाता है। बृहत स्तर पर जैविक कृषि अपनाने वाला पहला देश था क्यूबा। इंपॉर्टेंट है। बृहद स्तर पर जैविक कृषि को अपनाने वाला विश्व का प्रथम देश कौन था? तो क्यूबा था। ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद भारत में जैविक कृषि वाला पहला राज्य कौन बना था? तो सिक्किम बना था। यानी कि पूरी तरह से जैविक कृषि को अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन था? तो सिक्किम था। इंपॉर्टेंट है, ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। इसके बाद जो अगला इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो है एक्वापोनिक कृषि। इस, इसको क्या कहते हैं देख लीजिए। इस नई कृषि तकनीक के अंतर्गत किसानों द्वारा पौधों को उगाने के साथ साथ मत्स्य पालन भी किया जाता है। यानी कि पौधों के उत्पादन के साथ साथ जो है जो किसान होते हैं इसमें मत्स्य पालन यानी कि मछलियों का पालन भी साथ साथ करते हैं, जिसे को हम कहते हैं एक्वापोनिक कृषि। इसमें जो है एक ही टैंक में मछली और पौधों पौधे एक साथ ही वृद्धि करते हैं। मछलियों के अपशिष्ट के कारण टैंक का जो पानी होता है वो पोषक तत्वों से समृद्ध होता है, जिसमें जिससे पौधों को पोषण मिलते रहता है। तो ये कृषि की विधि है, इसका नाम है एक्वापोनिक कृषि। इसके बाद अगली कृषि की विधि आपकी है सहकारी कृषि, इंपॉर्टेंट है। इस विधि के अंतर्गत व्यक्ति आपस में मिलकर व्यावसायिक संगठन बनाकर अपनी भूमि पर कृषि कार्य करता है। कृषि उत्पादन बाजार की मांग या स्वयं की पूर्ति हेतु किया जाता है। इसे आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। जो सहकारी कृषि होती है इसमें जो कृषि का उत्पादन होता है वो बाजार की मांग या स्वयं की पूर्ति हेतु किया जाता है। सहकारी कृषि में वे लोग भी शामिल हो सकते हैं जो कृषि और जो केवल कृषि मजदूर तथा भूमिहीन है। सहकारी कृषि से निर्यात को बढ़ावा मिलता है। तो ये इस कृषि को विधि को भी आप याद कर लीजिएगा, इसका नाम है सहकारी कृषि। इसके बाद अगली कृषि है आपकी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, यानी कि संविदा कृषि। इसके अंतर्गत जो कृषक होते हैं समझौते के तहत किसी कंपनी के लिए उत्पादन कार्य करता है तथा पूर्व निर्धारित गुणवत्ता वाले उत्पादों को संबंधित कंपनी को एक निश्चित समय अवधि में उपलब्ध करवाता है। इसी को हम कहते हैं क्या? Contract farming. Contract farming की सिंपल मीनिंग होती है कि जो भी किसान होता है, जो भी कृषक होता है, वो कंपनी के साथ एक समझौता करता है। उस समझौते के अकॉर्डिंग वो फसलों का उत्पादन करता है तथा उन फसलों को एक समय अवधि के दौरान कंपनी को दे देता है और उसके बदले पैसे ले लेता है। तो इसी को हम कहते हैं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग। इस विधि में कृषक को कंपनी द्वारा नई तकनीक एवं उन्नत किस्म के बीज व उर्वरक एवं परिवहन की सुविधा मुहैया कराई जाती है। इंपॉर्टेंट है यह जो विधि होती है, इसके अंतर्गत कृषक जो होता है, जो किसान होता है, उसको जो कंपनी होती है, कंपनी द्वारा नई तकनीक, उन्नत किस्म के बीज, इसके अलावा उन्नत किस्म के उर्वरक, इसके अलावा परिवहन की जो सुविधा है कंपनी देती है। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर जो मैकडोनाल्ड कंपनी है, भारत के कई राज्यों जैसे हिमाचल प्रदेश से आलू की, छत्तीसगढ़ से पत्ता गोभी की आपूर्ति संविदा कृषि पद्धति के माध्यम से ही करता है। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। और इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए कृषि के क्या-क्या प्रकार होते हैं। और तो यहाँ पे आप देखें सेरीकल्चर, सेरीकल्चर के अंतर्गत क्या होता है, तो आपका जो सेरीकल्चर होता है इसके अंतर्गत आता है आपका रेशम कीट पालन, इंपॉर्टेंट है। और एपीकल्चर के अंतर्गत आपका आता है मधुमक्खी पालन, इंपॉर्टेंट है। विटीकल्चर होता है आपका अंगूर पालन से संबंधित। फ्लोरिकल्चर आपका होता है फूलों के उत्पादन से संबंधित। वर्मी कल्चर आपका होता है केचुआ उत्पादन से संबंधित। पोमी कल्चर आपका होता है फलों के उत्पादन से संबंधित। ओलेरी कल्चर आपका होता है सब्जियों के उत्पादन से संबंधित। पिसीकल्चर मछली उत्पादन। हॉर्टिकल्चर बागवानी से है। एरोपोनिक्स आपका है हवा में पौधे उगाने से। और लास्ट में आपका है हाइड्रोपोनिक्स, आपका जल में पौधे उगाने से संबंधित होता है आपका हाइड्रोपोनिक्स। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं, मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है साइंटिफिक टर्म में, ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों यह पार्ट वन हमारा था कृषि का। I hope यह सीरीज आपको पसंद आएगी। इसका जो पीडीएफ है आपको हमारे telegram channel पे मुहैया करा दिया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.